हेलो दोस्तों, नमस्कार, क्या हाल है? स्वागत है आपका Khabar HP में। तो आइए नजर डालते हैं हिमाचल की तमाम मुख्य बड़ी खबरों पर। अगर इससे पहले आप वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कर दीजिए और चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। एडमिशन नहीं दी तो एनओसी रद्द, निजी स्कूल में जरूरतमंद छात्रों को पच्चीस फीसदी सीटें देना अनिवार्य। जी हिमाचल सरकार ने निजी स्कूलों में पच्चीस फीसदी आर्थिक तौर पर कमजोर वर्ग के बच्चों की एडमिशन करवाना सख्ती से लागू कर दिया है। आदेशों की अवहेलना करने वाले निजी स्कूलों की एनओसी तक रद्द कर दी जाएगी। इसके लिए सरकार ने प्रदेश के सभी शिक्षा विभाग के उपनिदेशकों को अधिकृत कर दिया है। तो वहीं दूसरी ओर नए शैक्षणिक सत्र में पहली कक्षा में छः साल के आयु वाले बच्चों को ही पहली कक्षा में प्रवेश दिया जाएगा। मैं बता दें कि एक भी दिन कम हुआ तो बच्चों को प्रवेश नहीं दिया जाएगा। इसमें भी अगर कोई निजी स्कूल आनाकानी करता है तो ऐसे स्कूलों की भी एनओसी रद्द करने के निर्देश दिए गए हैं। ऐसे में सरकार ने जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी के तहत जो एकदम डिसीजन ले लिया है कि फर्स्ट क्लास में छः साल से ज़्यादा उम्र वाले बच्चे आएंगे तो वह बच्चे जो फर्स्ट क्लास के लिए एलिजिबल हो गए थे या जो नर्सरी से एलजी और एलजी से यूकेजी के लिए एलिजिबल हो गए हैं, जिनकी संख्या हिमाचल में हजारों में है। तीस जून को छूटेगी पाँच सौ इकतीस कर्मियों की नौकरी, इस परियोजना के कर्मचारियों के भविष्य पर संशय। जब बागवानी विकास परियोजना में कार्यरत पाँच सौ इकतीस कर्मचारियों को नौकरी जाने का डर है। वह तीस जून दो हज़ार चौबीस को परियोजना के समाप्त होते ही तमाम अधिकारी और कर्मचारी बाहर हो जाएंगे। इसके उपरांत इससे कार्यरत अधिकारियों और कर्मचारियों के समायोजन के लिए कोई नीतिगत नियम और दिशा निर्देश तय नहीं है। बता दें कि बागवानी मंत्री जगत सिंह नेगी ने विधायक सतपाल सिंह सत्ती के सवाल के जवाब में यह जानकारी सदन को दी है। मैं जवाब में बागवानी मंत्री ने बताया कि परियोजना समापन के साथ इनकी सेवाएं भी स्वतः ही समाप्त हो जाएंगी। वहीं बागवानी विकास परियोजना में दो सौ नब्बे अधिकारी और कर्मचारी अनुबंध के आधार पर काम कर रहे हैं, जबकि दो सौ सैंतीस आउटसोर्स के आधार पर काम कर रहे हैं। Himachal Pradesh में चौबीस घंटे मिलेगी शराब, सरकार ने ठेकों पर बार खोलने बंद करने की समय सीमा को हटाई। Himachal Pradesh में अब शराब के ठेकों व बार में चौबीस घंटे शराब की आपूर्ति हो पाएगी। शराब के ठेकों व बार के खोलने व बंद होने की समय सीमा को राज्य सरकार ने हटा दिया है। वह प्रदेश सरकार ने गुरुवार को इस आशय को लेकर एक पत्र जारी किया है। वह कमिश्नर स्टेट टैक्सेस टैक्सेस एवं एक्साइज डॉक्टर यूनिस द्वारा जारी पत्र प्रदेश में शराब के ठेकों व बार के खुलने व बंद होने की समय सीमा पर लगी पाबंदी में छूट दे दी गई है। यह छूट पाँच जनवरी दो हज़ार चौबीस तक प्रभावी रहेगी। इस अवधि के दौरान शराब के ठेकों के न तो खुलने का समय होगा और न ही बंद करने को लेकर समय की पाबंदी लागू होगी। ये आदेश शराब के ठेकों के साथ साथ होटल व रेस्टोरेंट में खुले बार में भी लागू होंगे। वह प्रदेश में शराब चौबीस घंटे अब उपलब्ध हो पाएगी। बता दें कि चौबीस चौबीस पच्चीस दिसंबर को क्रिसमस त्यौहार व इसके बाद इकतीस दिसंबर को नव वर्ष के दौरान प्रदेश में पर्यटकों की आमद की संभावनाओं को देखते हुए भी इस आदेश को लिया जा रहा है।
चोरी छिपे नहीं चलाए जा सकेंगे होम स्टे, पर्यटन विकास एवं पंजीकरण कानून संशोधन विधेयक पास। जी हिमाचल सरकार ने पर्यटन विकास एवं पंजीकरण कानून में संशोधन किया है। इस नए कानून को गुरुवार को विधानसभा में पारित किया गया। वह कानून में संशोधन के लिए मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने बुधवार को विधेयक विधानसभा में पेश किया था। वह विधेयक के पारित होने के बाद प्रदेश में बिना पंजीकरण चोरी छिपे चल रहे होम स्टे व अन्य पर्यटन इकाइयों का नकेल कसेगी। वह संशोधन विधेयक के अधिसूचित होने के बाद केंद्र व राज्य सरकार की योजनाओं के तहत चल रहे होम स्टे अथवा अन्य पर्यटन इकाइयों को 30 दिनों के भीतर दोबारा से पंजीकरण के लिए आवेदन करना होगा। वह आवेदन करने वाली इकाइयों को उनके मौजूदा पंजीकरण लाइसेंस की अवधि खत्म होने तक शुल्क का भुगतान नहीं करना होगा। वह लाइसेंस की अवधि खत्म होने के बाद सरकार द्वारा तय पंजीकरण शुल्क अदा करना होगा। वह पर्यटन इकाइयों को पंजीकरण के तमाम दस्तावेजों एवं अन्य औपचारिकताओं को 90 दिनों के भीतर पूरा करना होगा। आउटसोर्स एजेंसी से होगी हर भर्ती, हमीरपुर पहुंचे आयोग के मुख्य प्रशासक ने दी जानकारी। जी प्रदेश सरकार द्वारा हमीरपुर में गठित किए गए राज्य चयन आयोग में हर भर्ती आउटसोर्सिंग एजेंसी के माध्यम से होगी। वह प्रथम भर्ती पायलट आधार पर ऑनलाइन माध्यम से किया जाएगा। इस बात की जानकारी गुरुवार को हमीरपुर पहुंचे प्रदेश राज्य चयन आयोग के चीफ एडमिनिस्ट्रेटर सीनियर आईएएस अधिकारी आर के पुरोथी ने दी। वे गुरुवार को हमीरपुर आए थे। वे बता दें कि मुख्य प्रशासक का राज्य चयन आयोग में यह दूसरा दौरा है। वहीं उन्होंने कहा कि राज्य चयन आयोग में आवेदन से लेकर परीक्षा तक हर प्रक्रिया ऑनलाइन होगी। वह सबसे पहले ऑपरेशन थिएटर असिस्टेंट के एक पदों के लिए करवाई जा रही भर्ती प्रक्रिया को पूरा किया जाएगा। वह गुरुवार को उन्होंने आयोग के कार्यकाल में अधिकारियों के साथ बैठक की। इस बैठक में प्रशासनिक अधिकारी Jitendra Sajda, joint controller finance Pradeep Sharma और डिप्टी डीए राहुल चोपड़ा उपस्थित रहे। वह जानकारी है कि मुख्य प्रशासक शुक्रवार को आयोग कार्यालय में अधिकारियों के साथ बैठक करेंगे। तपोवन में पेंशनरों का हल्ला, मांग पूरी न करने पर जोरावर स्टेडियम में प्रदर्शन कर जाहिर की नाराजगी। जी हिमाचल विधानसभा के शीतकालीन सत्र के तीसरे दिन एचआरटीसी पेंशनर्स अपनी मांगों को लेकर जोरावर स्टेडियम पहुंचे। वे एचआरटीसी कर्मचारी पेंशन संघ के लोगों ने सरकार पर जमकर गुस्सा निकाला, लेकिन फिर भी देर शाम देर शाम तक इन लोगों से मिलने के लिए कोई भी नेता नहीं पहुंचा है। वह एचआरटीसी पेंशनर्स ने अपनी मांगों को लेकर सरकार के खिलाफ जोरावर स्टेडियम में मोर्चा खोला। वह लंबे समय से पेंशनर्स के भत्ते तथा अन्य अन्य देनदारियों का भुगतान नहीं हुआ है। वह पेंशनर्स संगठन ने कहा कि अब मजबूर होने अच्छा मजबूर उन्हें सड़कों पर उतरना पड़ रहा है। श्री नैना देवी जी में बनेगी tunnel, Bhanupalli Bilaspur Beri Barmana broad gauge line पर प्रक्रिया तेज। सामरिक महत्व की Bhanupalli Bilaspur Beri Barmana broad gauge railway line पर Himachal Pradesh में सबसे लंबी छह किलोमीटर टनल नैना देवी उपमंडल में बनेगी। इसके लिए प्रक्रिया जारी है। वह तीन दशमलव आठ किलोमीटर खैरिया महला टनल और महला जगात खाना के लिए दो किलोमीटर लंबी टनल का आपस में जुड़ाव होगा। इन दोनों टनल के मध्य 300 मीटर के खाली पैच को टनलों के साथ जोड़ने के लिए सर्वे कार्य चल रहा है। मैं निर्माणाधीन सुरंगों की सुरक्षा व्यवस्था का जायजा लेने के लिए एडीसी डॉक्टर निधि पटेल की अध्यक्षता में गठित कमेटी और जियोलॉजी अच्छा जियोलॉजिस्ट टीम शुक्रवार को विजिट पर जाएगी। वह उत्तरकाशी हादसे के बाद जिला प्रशासन अलर्ट है और इसी के चलते सुरंगों में सुरक्षा की दृष्टि से किए गए प्रबंधों का जायजा लेने के लिए टीम विजिट करेगी, जिसमें संबंधित विभागों के आला अधिकारी सम्मिलित हैं। कीरतपुर नेरचक फोरलेन तैयार, पीएम का इंतजार, शीतकालीन सत्र के बाद राज्यों का दौरा करेंगे प्रधानमंत्री। जिन लोकसभा चुनाव से पहले प्रदेश में विकास कार्यों की झड़ी लगने वाली है, वे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जनवरी में हिमाचल आ सकते हैं। वो यहाँ कीरतपुर नेरचक फोरलेन का उद्घाटन करेंगे। इससे पहले जून में एनएचएआई ने केंद्र सरकार को फोरलेन के तैयार होने की रिपोर्ट भेजी थी। यह रिपोर्ट सड़क परिवहन मंत्रालय को भेजी गई थी। इसके बाद नितिन गडकरी ने हिमाचल सबसे पहले बनकर तैयार हुए फोरलेन को लेकर ट्वीट किया था और फोटो भी शेयर किए थे। मैं केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी के कार्यकाल से उद्घाटन उद्घाटन की फाइल उस समय प्रधानमंत्री कार्यालय भेज दी गई थी। उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को हिमाचल आकर फोरलेन के उद्घाटन का निमंत्रण दिया था और पीएमओ से उद्घाटन की तारीख मांगी गई थी। वे प्रधानमंत्री के जून में फोरलेन के उद्घाटन को आने की संभावना जताई जा रही थी। इस बीच उनके अमेरिका दौरे पर जाने की वजह से फोरलेन का उद्घाटन नहीं हो पाया है। बूढ़े पशु के लिए किसानों को अब सरकार दे रही है रुपये, जानिए कितनी है धनराशि। हिमाचल के कृषि एवं पशुपालन मंत्री चंद्र कुमार ने कहा है कि सरकार बेसहारा पशुओं की समस्या से छुटकारा दिलाने के लिए स्क्रैप कैटल यानी बूढ़े पशुओं के पालन के लिए किसानों को हर माह प्रति पशु सात सौ रुपये दी जाएगी। वह पशुओं के शरीर में लगाई जाने वाली चिप में पशु मालिक के नाम के अलावा संबंधित पंचायत व ब्लॉक की भी जानकारी दी जाएगी। चलिए वो चलता है शाम की आखिरी खबर। हिमाचल विधानसभा सत्र में बेरोजगार के मुद्दे पर विपक्ष का प्रदर्शन, सदन से किया वॉकआउट, सीएम बोले बीजेपी कर रही बेमतलब का हंगामा। जय हिमाचल असेंबली सेशन में विपक्ष ने फिर हंगामा किया। बेरोजगारी के मामले पर विपक्ष ने सदन में ही नारेबाजी शुरू कर दी। वहीं विपक्ष के प्रदर्शन के सामने सत्ता पक्ष ने भी नारे लगाने शुरू कर दिए। विपक्षी दल सदन में नियम सड़सठ के तहत बेरोजगारी के बेरोजगारी के इस मामले में चर्चा करने की मांग कर रहा है। वहीं विपक्ष के सदन से वॉकआउट के बाद प्रश्नकाल शुरू हुआ। दोस्तों, आज शाम की खबरों का सिलसिला समाप्त होता है। अगर जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।